Hello friends, welcome to Dronacharya education. Friends देखिए, CUET post graduate programme का जो कि एडमिट कार्ड जो कि 7 सितंबर में जिसका एंट्रेंस है, आपका एडमिट कार्ड शायद आ चुका होगा, आप चेक कर लीजिएगा फ्रेंड्स। आज जो कि है 6 सितंबर आज है। ओके, सो जो भी स्टूडेंट्स 7 सितंबर के साथ साथ आप अलग अलग जो कि पेपर को जो कि आपका 6 सितंबर से पहले किसी भी एंट्रेंस आप दिए हो तो आपको शायद एक ही एडमिट कार्ड मिला होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो 2 सितंबर में भी यहाँ पर आपका एंट्रेंस था एंड 7 सितंबर में भी एंट्रेंस था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि शिफ्ट यहाँ पर फर्स्ट शिफ्ट है। ओके, क्वेश्चन पेपर का जो कि मीडियम इंग्लिश है। नेक्स्ट आपका रिपोर्टिंग टाइम और entry time at centre. Okay, तो यहाँ पर अलग अलग भी आपका हो सकता है, आप जो भी पेपर कोड के लिए अप्लाई किए हो। टाइमिंग ऑफ the test है जो कि 10 से लेकर 12 नून तक होगा। नेक्स्ट आपका रहेगा टेस्ट सेंटर नंबर है एंड टेस्ट सेंटर नेम है, यहाँ पर आपका वेन्यू ऑफ the test है। ओके, सो दोस्तों बीएड का यहाँ पर आपका सब कुछ आ चुका होगा, शायद आप चेक कर लीजिएगा। ओके, सो फ्रेंड्स नेक्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन फॉर कैंडिडेट्स। तो आपको यहाँ पर क्या क्या ध्यान रखना होगा एग्जामिनेशन सेंटर को जाने से पहले। यहाँ पर आप देख सकते हो कि as a precaution for COVID-19 the candidate must reach centre as indicates against reporting और entry time at centre in the admit card. So admit card में जो भी यहाँ पर आपका रिपोर्टिंग टाइम है, एंट्री टाइम है, उसी हिसाब से कि आपको पहुँचना होगा। नेक्स्ट रहेगा no candidate shall be permitted to enter after the gate closing time. Gate closing time के बाद आप पहुँचते हो तो आपको परमिशन नहीं मिलेगा एग्जामिनेशन हॉल को जाने के लिए। नेक्स्ट है no candidate shall be permitted to leave the examination room और hall before the end of the examination. तो जब तक एग्जामिनेशन ख़त्म नहीं होगा आपको जो है आने के लिए यहाँ पर आपको परमिशन नहीं मिलेगा। ओके, नेक्स्ट रहेगा यहाँ पर बहुत सारे पॉइंट है। पॉइंट नंबर 10 यहाँ पर हम देखें तो no candidate would be allowed to enter the examination centre without admit card and undertaking. Undertaking and admit card जो कि आपको लेना ही लेना है, जो कि आपको एडमिट कार्ड में ही मिलेगा, जो कि 4 पेज का है। तो 2 पेज जो भी यहाँ पर आपका दिया गया है, पहले 2 पेज आपको लेना ही लेना है। नेक्स्ट आपका रहेगा valid ID proof and proper fixing. तो वैलिड आईडी प्रूफ लेना होगा। नेक्स्ट आपका प्रॉपर फिक्सिंग में जो भी आपका स्कैनिंग वहाँ पर कर रहे होंगे वहाँ पर आपको जाना होगा। ओके, नेक्स्ट रहेगा candidates will be permitted to carry. तो एग्जामिनेशन वेन्यू में आप क्या क्या लेकर जा सकते हो। फर्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हो कि ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल आप ले सकते हो आपका। नेक्स्ट पर रहेगा हैंड सैनिटाइजर कि 50 ml का होगा। नेक्स्ट ट्रांसपेरेंट आप किसी भी एक पेन ले सकते हो।
नेक्स्ट आपका रहेगा admit card along with self declaration undertaking यहाँ पर आपको लेना है। एडिशनल पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी यहाँ पर आपको लेना है, जो कि for pasting on attendance sheet. Attendance sheet में जो कि पेस्ट करने के लिए आपको एडिशनल फोटोग्राफ जो कि लेना होगा passport size. Original valid ID proof लेना है। नेक्स्ट रहेगा no candidates is allowed to enter the centre wearing his or her own mask. तो आपका खुद का मास्क जो है आप यहाँ पर नहीं पहन सकते हो। Okay, mask will you provided at the centre, जो कि आपको सेंटर में भी एडमिट जो कि यहाँ पर मास्क प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, सो नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो ओरिजिनल वैलिड आईडी प्रूफ जो कि यहाँ पर आपका एक्सपायर नहीं होनी चाहिए। Okay, PAN card, driving licence, voter ID, passport, Aadhaar card with photograph या फिर Aadhaar enrolment number with photo, ration card यहाँ पर आप ले सकते हो किसी भी एक वैलिड आईडी प्रूफ को। ओके,
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत सारे पॉइंट है, इसको आप अच्छे से देखिए। जो भी यहाँ पर आपका इम्पोर्टेंट है हम आपको बता दिए हैं। आपको क्या क्या लेना होगा, जैसे कि आप एक पेन ले सकते हो, उसके साथ जो कि आपका एडमिट कार्ड होगा, अंडरटेकिंग यहाँ पर आपको लेना होगा। ओके, नेक्स्ट आपका रहेगा वैलिड आईडी प्रूफ एंड आपका मास्क। तो इन सारी चीज़ों की आपको लेना होगा। ओके, और आपका एग्जामिनेशन की रिपोर्टिंग टाइम के अंदर जो कि आपको पहुंचना होगा। ओके फ्रेंड्स, सो फ्रेंड्स ये था सब कुछ अपडेट जो कि आपका एडमिट कार्ड से रिलेटेड था, हम आपको बता दिए हैं। जो कि आपका 7 सितंबर का एडमिट कार्ड शायद आ चुका होगा, आप चेक कर लीजिएगा। ओके, सो दोस्तों, I wish you all the best for your examination. Thank you.